हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम रीड करने वाले हैं हमारी हिंदी की कक्षा दो की जो एनसीईआरटी की बुक होती है उसकी कहानी अधिक बलवान कौन। अधिक बलवान कौन? बलवान का मतलब क्या होता है? ताकतवर, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा ताकतवर कौन है, इस कहानी के अंदर हम यही चीज़ पढ़ेंगे। आपके काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि हिंदी की कहानियाँ जो होती हैं वो भी मैं आपके साथ में शेयर करूँ, उसको ही रीड करते हैं। तो शुरू करते हैं। एक बार हवा और सूरज में बहस छिड़ गई। छिड़ना मतलब क्या होता है? जब दो लोग आपस में बहस करते हैं ना कि मैं सही हूँ, मैं सही हूँ, उसको हम बोलते हैं बहस करना। तो क्या हुआ, एक बार हवा और सूरज में बहस छिड़ गई। बहस किसमें छिड़ी, ये चीज़ याद रखनी है क्योंकि आपके पेपरों में आएगा ना जब एग्जाम होते हैं। तो किसमें छिड़ी? हवा और सूरज में बहस छिड़ी। हवा ने सूरज से कहा, क्या कहा? मैं तुमसे अधिक बलवान हूँ, यानी कि मैं तुमसे अधिक ताकतवर हूँ। ये बात किसने कही? हवा ने कही। किससे कही? सूरज से कही। ये चीज़ हमें याद रखनी है क्योंकि हमारे जब पेपर होते हैं तब आता है ना कि किसने किससे कहा, इसके लिए भी। तो फिर सूरज ने क्या कहा? सूरज ने हवा से क्या कहा? क्या कहा? मुझसे, मुझमें तुमसे ज़्यादा ताकत है। ये बात किसने कही? ये बात सूरज ने किससे कही? हवा से। इतने में हवा की नज़र एक आदमी पर पड़ी। हवा की नज़र किस पर पड़ी? एक आदमी पर। क्योंकि अगर आपको ऑप्शन लिखा है कि हवा की नज़र किस पर पड़ी, आदमी पर या औरत पर, तो किस पर पड़ी? आदमी पर। हवा ने कहा, इस तरह बहस करने से कोई फ़ायदा नहीं। जिस तरीके से हम बहस कर रहे हैं ना, ऐसे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो क्या करना है? उसने क्या कहा? जो इस आदमी का कोट उतरवा दे वही ज़्यादा बहल बलवान है। उसने क्या कहा कि जो भी कोई हम दोनों में से, हवा और सूरज में से जो भी इस आदमी का कोट, जो कोट उसने पहन रखा है उसको उतरवा देगा, वही हम में से ज़्यादा बलवान होगा। सूरज हवा की बात मान गया, यानी कि सूरज ने जो है हवा की बात को मान लिया। उसने कहा ठीक है। उसने कहा ठीक है। किसने कहा? सूरज ने कहा ठीक है, दिखाओ अपनी ताकत, जितनी भी ताकत तुम्हारे अंदर है दिखाओ। हवा ने अपनी ताकत दिखानी शुरू की। हवा ने क्या करा? आदमी को अपनी ताकत दिखानी शुरू करी। तो आज ताकत कैसे दिखाई? हवा बहुत ज़ोर ज़ोर से चलने लगी। आदमी की टोपी उड़ गई। क्या हुआ? जब बहुत तेज हवा चली तो जो आदमी था उसकी टोपी उड़ गई, पर कोट उसने अपने दोनों हाथों से शरीर से लपेटे रखा। उसने क्या करा? उसने अपने कोट को नहीं उतारा, क्योंकि उसने अपने कोट को दोनों हाथों से लपेटे रखा। दिख, हम देख रहे हैं ना, जैसे ऐसे उसने अपने कोट को पकड़े रखा।
ठीक है, दोनों हाथों से उसने अपने शरीर पर लपेटे रखा और जल्दी जल्दी कोट के बटन जो थे उनको बंद कर दिए। जो भी उसके कोट के जो बटन थे उसको उन्होंने बंद कर दिया। आगे क्या होता है, हवा और ज़ोर से चलने लगी। हवा जो थी वो बहुत तेज चलने लगी। अंत में आदमी नीचे ही गिर पड़ा। मतलब हवा जो थी वो इतनी तेज़ चली कि वो जो आदमी था हवा के वेग से, जो हवा की जो ताकत थी उससे वो नीचे गिर पड़ा। पर कोट उसके शरीर पर ही रहा। लेकिन जो उसका कोट था वो उसके शरीर पर ही रहा, उसने उस कोट को तो नहीं उतारा। अब हवा थक गई थी। अब हवा जो है बहुत देर तक चल चल के वो थक गई थी। उसको ऐसा लगा कि मेरे से तो अब नहीं हो पा रहा। सूरज ने कहा, हवा अब तुम मेरी ताकत देखो। सूरज ने क्या कहा कि अब तुम रुको, तुमने तो बहुत ताकत लगा ली, अब तुम मेरी ताकत देखो, मैं क्या ताकत लगाता हूँ तुम वो देखो। सूरज तपने लगा। तपने का मतलब क्या होता है? जलना किसी चीज़ का, ठीक है। आदमी ने कोट के बटन खोल दिए। सूरज की गर्मी और बढ़ी। आदमी ने कोट उतार दिया और उसे हाथ में लेकर चलने लगा। क्या हुआ, जब हमें गर्मी लगती है तो हम क्या करते हैं, अपने कपड़े जो हमने पहने होते हैं हम कोशिश करते हैं कम से कम हम कपड़े पहने। तो कोट कैसा होता है, कोट तो भारी सा होता है, मोटे से कपड़े का होता है। तो क्या करा उस आदमी ने, उस कोट को उतार दिया और अपने हाथ में लेकर चल दिया। सूरज ने कहा, देखिए मेरी ताकत, उतरवा दिया ना कोट। क्या कहा सूरज ने और किससे कहा? हवा से, कि तुमने मेरी ताकत देखी, मैंने उसका कोट उतरवा दिया ना। हवा ने सूरज को नमस्कार किया और कहा, मान गई तुम्हारी ताकत को। क्या कहा हवा ने? सूरज को नमस्कार किया और क्या कहा कि मैं तो तुम्हारी ताकत को मान गई। अब एक चीज़ आपको याद रखने वाली है, पता है क्या? ये याद रखने वाली है कि ये जो टॉपिक है ना, इसमें जो जो चीज़ें हमने पढ़ी हैं इनको हम पे ध्यान देना है कि हमने इसमें क्या क्या पढ़ा है। अधिक बलवान कौन, तो किन किन के बीच में बहस छिड़ी थी? हवा और सूरज के बीच में बहस छिड़ी थी। हवा ने सूरज से क्या कहा था? मैं तुमसे अधिक बलवान हूँ। और सूरज ने हवा से क्या कहा था? कि मैं तुमसे ज़्यादा ताकतवर हूँ। ठीक है, ये जो छोटी छोटी सी चीज़ें ये याद करने वाली हैं। आप इस कहानी को ज़रूर याद करना, क्योंकि जब आपके एग्ज़ाम आएंगे तो ये आपको बहुत हेल्प।